अब दने शवस्तिया और चलिए राइपूर से बड़ी अपडेट आपको बता दें जहां सीम भूपिश बगेल का बयान सामने आया है सिटिंग विधायकों की टिकेट को लेकर गूपिश बगेल गोले उन्होंने कहा कि अधिकतर विधायकों की परफॉर्मेंस अच्छी है परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो टिकेट क्यों कटेगी साथी उन्होंने कहा कि कुछ विधायक परफॉर्मेंस सुधार सकते हैं तो उसको यह तीन चार मेंन है जिसमें यह जिसी सुधारती है तो फिर क्योटी किट कड़ेगी मुक्षमंतरी भूपिश बगेल ने दुर्ग में सांसत बिजे बगेल के पाटन से चुनाव लड़ने पर बयान दिया है उन्होंने कहा है कि पिशली बार चुनाव लड़ने के लायक नहीं समझा था पाटन में वो बहार से लाय से पारसूट सब्सक्राइब करेंगे और दुर्गों सब्सक्राइब करेंगे तो किंद्र सरकार किसान बिरोधी है सियम भूपिश ने MSP बढ़ने पर साफ तोर पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि मनमुहन सरकार में 130 प्रतिशत की दर से बढ़ाई गई थी तो वहीं चुनाव के समय में अब कटोती कर ली थी अब चुनाव से पहले फिर से बढ़ा दिया है सब्सक्राइब के समय में 30 परसेंट विद्धी वी थी और इसके समय मिला के बात दरें तो 66-67 परसेंट हो रहा है तो हमने 30 परसेंट देखे ही है 66 परसेंट में सिदह सिदह आगा मत किसानों के साथ सिदह धोखा है